साल 2020 की शुरुवात में आई ताना जी द अंसंग वॉरियर्स की सफलता के बार अज़े देवगन साल 2021 में आने वाली अपने अगली फिल्म का भी ऐलान कर चुके हैं ये तमिल की सूपर हिट फिल्म कैथी का आधिकारिक रीमेक होगा खुद अज़े ने ट्वीटर पर इसके अज़े देवगन की इसी साउथ इनियन फिल्म कैथी की ऑफिशिल रीमेक के बारे में बताने वाले हैं आज़े ने अपने अफिशिल ट्वीट में लिखा है कि मैं तमिल फिल्म कैथी की हिंदी रीमेक में काम कर रहा हूँ जो फर्वरी 2021 में रिलीज होगी दोस्तों बता कि कैथी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसमें कार्टिक शिवकुमार, सुनील कुमार और धीना ने मुख्य किरदार निभाए थे। कैथी का निर्देश इन मुकेश ने किया था। दोस्तों आजे की लास्ट फिल्म ताना जी दान संग वॉरियर ने बॉक्स ओफिस पर शा देशित किया था। फिल्म में अक्शे कुमार, काट्रीना कैफ भी थी लेकिन कोरोना वायरस की वज़े से लगे लॉकडाउन की वज़े से फिल्म की रिलीज रोग दी गई। दोस्तों आजे अपने सिंगम वाले अवतार में इस फिल्म में स्पेशल रोल में नसर आने वा जिसमें वो स्क्वाडरून लीडर विज़े कार्णी की भूमिका में हैं। ये फिल्म अब OTT प्लेटफॉर्म पर रिलीज होगी वहीं अजे देवगन के एक और फिल्म मैदान में इसे साल रिलीज होने वाली थी। फुटबाल कोच की जिन्दिगी पर बनी इस फिल्म की थोड़ी शूटिंग अभी बाकी है। इन फिल्मों के अलावा बतौर प्रड्यूसर भी अजे अपनी जमेदारी निभा रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि अभी शेक बच्चन स्टारर फिल्म दब बिक बुल को अजे ही प्रड्यूस कर रहे हैं। इसके अलावा रा फिल्म कैथी के रीमेक में उन्हें देखने के लिए काफी एक्साइटेड हैं। दोस्तों आपको बता दें कि अजे ने इससे पहले फिल्म के लीड रोल के लिए सलमान और रितिक के नाम सामने आये थे। लेकिन अजे कि ऑफिशल अनौंस्मेंट के बाद ये साफ हो गया क फिल्म में अजोई रोल में नज़र आएंगे। दोस्तों फिल्हाल फिल्म की कहानी पर काम चल रहा है। फिल्हाल फिल्म प्रि-रोडक्शन की फेज में है। बताय जा रहा है कि फिल्म में आजो इश्रांदार एक्शन करते दिखाई देंगे जिससे देखने के लिए पेटन दबाना ना भूले और ऐसे ही लेटेस्ट रोताजा तरीन बॉलिवुट की चटपटे खबरों के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले